नमस्कार, स्वागत आपका Haryana News 24 पर। मैं हूं प्रिंस लांबा। हरियाणा के अंदर चुनावी आहट सुनाई देने लगी है तो वहीं चुनावी माहौल भी दिन ब दिन बनता जा रहा है। बात करें सत्ताधारी पार्टी की या फिर बात करें विपक्ष की, दोनों ही अपने अपने तौर पर तैयारियों में जुट चुके हैं, अपने अपने तरीकों से तैयारियों में जुट चुके हैं, तो साथ ही माहौल को अपने पक्ष में करने के लिए तमाम प्रयास किए जा रहे हैं, तमाम कवायदें की जा रही हैं। लेकिन सबसे बड़ी चर्चा आज के दिन राजनीतिक गलियारों में यही बनी हुई है कि दो बार मुख्यमंत्री बन चुके मनोहर लाल खट्टर क्या तीसरी बार मुख्यमंत्री बन पाएंगे? और कहीं ना कहीं अत्यधिक संभावनाएं ये भी जताई जा रही हैं, ये चर्चाएं चल रही हैं कि तीसरी बार मनोहर लाल खट्टर का मुख्यमंत्री बन पाना मुश्किल है। कहीं ना कहीं सबसे बड़ी चुनौती मनोहर लाल खट्टर के सामने आने वाले समय में यही होने वाली है और इसी मामले पर आज विस्तार से चर्चा करेंगे। सबसे पहले आपको बताते चलें कि BJP और आरएसएस यानी कि BJP हाईकमान और आरएसएस संघ अपने अपने स्तर पर हरियाणा प्रदेश में सर्वे करवा रहे हैं। सबसे पहला सर्वे करवाने का उद्देश्य यही है कि 2019 की तर्ज पर हरियाणा प्रदेश में 10 की 10 लोकसभा सीटों को किस प्रकार जीता जा सकता है, किस प्रकार 10 की 10 लोकसभा सीटों पर एक बार फिर कब्जा जमाया जा सकता है, कैसे हरियाणा प्रदेश में भी तीसरी बार सरकार रिपीट की जा सकती है, होगी नहीं होगी और होगी तो कैसे होगी, ये सर्वे करवाया जा रहा है। तो वही साथ ही एक सर्वे ये भी हो रहा है कि मनोहर लाल खट्टर की प्रदेश के अंदर कितनी लोकप्रियता है, प्रत्येक समाज के अंदर मनोहर लाल खट्टर की कितनी पकड़ है, हर वर्ग के बीच मनोहर लाल खट्टर कितना सामंजस्य बैठा पा रहे हैं, कितना समन्वय बना पा रहे हैं, कितना जो है अपना मेल मिलाप प्रत्येक वर्ग के साथ बना पा रहे हैं। ये सर्वे भी हरियाणा प्रदेश के अंदर BJP हाईकमान की तरफ से और आरएसएस संघ की तरफ से करवाया जा रहा है। और हरियाणा प्रदेश में आज के दिन सबसे बड़ा सवाल यही बना हुआ है कि प्रदेश की जनता, प्रदेश के लोग मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को कितना पसंद कर रहे हैं और कितना नापसंद कर रहे हैं। पसंद करने के कारण क्या है और नापसंद करने के क्या कारण है। अब बात करें सर्वे की, तो सर्वे करवाना क्यों जरूरी है उसको लेकर चर्चा करते हैं। सबसे पहली बात तो सर्वे इसलिए भी जरूरी है क्योंकि BJP के अंदर खुद ही घमासान मचा हुआ है कि लोकसभा और विधानसभा चुनाव साथ होने चाहिए या फिर लोकसभा और विधानसभा चुनाव परस्पर अपने समय अनुसार, तय समय अनुसार होने चाहिए, अलग-अलग होने चाहिए, जिसको लेकर BJP हरियाणा में विवाद छिड़ चुका है, जहां एक तरफ मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर और उनके समर्थक यानी कि विधायक मंडली है, तो वहीं दूसरी तरफ सांसदों का जो मंडली है वो ठीक मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर है और उनकी विधायक मंडली के विपरीत खड़े हैं। दोनों गुटों की, दोनों पक्षों की राय अलग-अलग है चुनाव को लेकर। एक पक्ष चाहता है चुनाव साथ-साथ होने चाहिए, तो वही दूसरा पक्ष चाहता है कि चुनाव अलग-अलग होने चाहिए, जिसको लेकर सर्वे करवाना भी जरूरी है। और वहीं सर्वे करवाने का दूसरा सबसे महत्वपूर्ण कारण यह भी है कि 2019 में जहां BJP ने लोकसभा के अंदर 10 की 10 सीटें जीतने का काम किया, कहीं ना कहीं BJP ने पहली बार हरियाणा प्रदेश में 10 की 10 सीटें जीतने का यह कारनामा करके दिखाया 2019 के लोकसभा चुनाव में। तो उसके पश्चात जब कुछ समय बाद ही विधानसभा के चुनाव हरियाणा प्रदेश में होते हैं तो BJP 90 में से मात्र 40 सीटें जीत पाती है, जबकि BJP ने नारा दिया था कि अब की बार 75 पार। हालांकि 75 पार तो बहुत बड़ा आंकड़ा रह गया, BJP बहुमत के पास भी नहीं ठहर पाई। कहीं ना कहीं जेजेपी और निर्दलीय विधायकों का सहारा लेकर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को BJP हाईकमान को, आला कमान को सरकार दूसरी बार प्रदेश में बनानी पड़ी थी। सरकार बनाने के लिए बड़े पापड़ बेलने पड़े थे। अब अगर बात करें राजनीतिक समीक्षकों की या फिर बात करें BJP के विश्वसनीय सूत्रों की, तो यह कहा जा रहा है कि वर्तमान जो कार्यकाल है BJP का हरियाणा प्रदेश में या फिर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर का जो दूसरा कार्यकाल है, उसमें BJP की छवि सुधरने की बजाय बिगड़ती जा रही है। जो लोकप्रियता BJP की और मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की कुछ समय पहले तक चरम पर थी, वो इस कार्यकाल में घटती जा रही है, जिसके कारण मुकाबला एकतरफा न होकर दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। कड़ी टक्कर जो है विपक्ष में और सत्ता पक्ष में देखने को आने वाले चुनाव में मिल सकती है और यही कारण है कि BJP के लिए तीसरी बार सरकार बना पाना बहुत मुश्किल होता जा रहा है, चुनौतीपूर्ण होता जा रहा है। लेकिन बात असल ये है कि तीसरी बार अगर BJP तमाम चुनौतियों को पार करते हुए, तमाम बाधाओं को क्रॉस करते हुए, पार करते हुए सरकार बना भी लेती है, तो CM के तौर पर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर नहीं होंगे, बल्कि कोई नया चेहरा, कोई नया नाम, कोई नया नेता देखने को मिलेगा। अब इसके भी कुछ प्रमुख कारण हैं। आप सोच रहे होंगे क्या कारण हो सकते हैं। पहला कारण यही बताया जा रहा है कि केंद्र अब किसी भी प्रदेश में, किसी भी राज्य में स्थानीय क्षत्रप को मजबूत नहीं होने देना चाहता है, जिसे वसुंधरा राजे की तरह, जिसे शिवराज चौहान की तरह या फिर ऐसे ही कई बड़े नेताओं की तरह बाद में संभालना मुश्किल हो जाए, बड़ा कठिनाई भरा हो जाए, जिसे गद्दी से हटा पाना बेहद मुश्किल हो जाए। वो नेता, वो क्षत्रप केंद्र के कहने सुनने से बाहर हो जाए, अपनी मनमर्जी के अनुसार काम करे और केंद्र जो आदेश करता है उन आदेशों की पालना ना करे।
जिसको लेकर अब केंद्र एक नई नीति लेकर चल रहा है, जिसमें किसी भी नेता को, किसी भी स्थानीय छत्रप को ज्यादा समय तक पावर नहीं दी जाए, यानी कि 2 से 3 टर्म तक किसी भी नेता को CM बनाया जा सकता, कोई बड़ी पावर दी जा सकती, उसके बाद उसे वो पावर ना दी जाए ताकि उस प्रदेश की राजनीति केंद्र के कंट्रोल में रहे, वो नेता केंद्र के कंट्रोल में रहे। यही कारण है कि फिलहाल 3 राज्यों में चुनावी जीत के बाद BJP ने तीनों स्टेट के अंदर, यानी कि राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के अंदर ऐसे नए चेहरों को CM बनाया है, ऐसे नए चेहरों को राज्य की कमान सौंपी है जिनका ना तो प्रदेश की राजनीति में कोई अच्छा खासा वजूद था, ना ही पार्टी के अंदर कोई अच्छी खासी पकड़ थी, ना ही जनता के बीच कोई मजबूत और सशक्त चेहरा वो तमाम CM रहे हैं। और यही कारण है कि अब यह बात कही जा रही है कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को भी तीसरी बार CM नहीं बनाया जाएगा, बल्कि उनको रिप्लेस कर दिया जाएगा। वहीं इसका दूसरा कारण यह भी बताया जा रहा है कि हरियाणा प्रदेश के अंदर मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर और गृह मंत्री अनिल विज का जो 36 का आंकड़ा है वो किसी से छुपा नहीं है, जिसको लेकर केंद्र को भी अब ये बातचीत संभालनी बेहद जटिल लग रही है, बेहद मुश्किल लग रही है, जिसके चलते दोनों नेताओं को आने वाले समय में एक साथ नहीं रखा जाएगा, यानी कि दोनों नेताओं को प्रदेश की राजनीति में नहीं रखा जाएगा, इनमें से एक नेता को केंद्र में लाया जाएगा। और ज्यादातर संभावनाएं यही जताई जा रही हैं। सूत्रों की माने तो यह कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को प्रदेश की बजाय केंद्र की राजनीति में लाया जाएगा, उनको करनाल से लोकसभा चुनाव लड़वाकर केंद्र में बुला लिया जाएगा। तो वही ये भी कहा जा रहा है कि संभावना इसके विपरीत भी बन सकती है, यानी कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की बजाय गृह मंत्री अनिल विज को किसी सूटेबल लोकसभा सीट से चुनाव लड़वाया जा सकता है, यानी कि मनोहर लाल खट्टर की बजाय अनिल विज को केंद्र की राजनीति में लाया जा सकता है, बुलाया जा सकता है। और कहीं ना कहीं इन्हीं दोनों कारणों के चलते यह कहा जा रहा है कि अगर BJP हरियाणा प्रदेश में तमाम चुनौतियों को, बाधाओं को पार करते हुए तीसरी बार सरकार बनाने में सफल रहती है, तो यह संभवतया बिल्कुल तय हो चुका है कि CM चेहरे पर बदलाव किया जाएगा। CM चेहरे के रूप में किसी नए नाम पर, किसी नए नेता पर BJP दाव लगाने का काम करेगी, तमाम दूसरे प्रदेशों की तरह। जो नीति BJP लेकर चल रही है कि राज्य की राजनीतियों में नवीनीकरण किया जाए, परिवर्तन किया जाए, ताकि जो स्थानीय छत्रप हैं, जो अपने आप को मजबूत कर चुके हैं, उनके जड़ों को उखाड़ा जा सके, ताकि वो आने वाले समय में, भविष्य में केंद्र के कहने सुनने से बाहर ना जाएं। और जिसको लेकर हरियाणा में भी बदलाव बिल्कुल संभव है, ये कहना है BJP सूत्रों का, ये कहना है राजनीतिक समीक्षकों का, विश्लेषकों का।
हालांकि इस बात पर, इन कारणों पर, इस पूरी चर्चा पर ठोस दावा नहीं किया जा सकता है, क्योंकि हमारा काम तमाम जो चर्चाएं प्रदेश के अंदर चल रही है, तमाम जो चर्चाएं राजनीति के अंदर चल रही हैं, वो आप लोगों तक पहुंचाना है। और हमारा जो आकलन रहता है वो तमाम राजनीतिक विश्लेषकों की बातें सुनने के बाद, जो विश्लेषकों के द्वारा दावे किए जाते हैं उनको देखने सुनने के बाद, और जो BJP विश्वसनीय सूत्र होते हैं उन सूत्रों के हवाले से जो खबरें मिलती हैं उनके अनुसार आकलन किया जाता है। और आज का आकलन भी ठीक इन्हीं चीजों के अनुसार हमारा रहा है। हालांकि यह फैसला BJP हाईकमान को करना है, यह फैसला BJP आलाकमान को करना है कि तीसरी बार मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर हरियाणा प्रदेश में CM का चेहरा होंगे या फिर अन्य प्रदेशों की तरह राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, जहां हाल ही में BJP ने जीत दर्ज करके तीनों प्रदेशों में CM नए चेहरों को बनाया गया, उसी तरह हरियाणा प्रदेश में भी बदलाव किया जा सकता है। आपका इस बारे में क्या सोचना है कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को बदला जा सकता है या फिर तीसरी बार मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को CM बनाया जा सकता है अगर BJP सत्ता में आती है, अगर BJP सत्ता में आने में सफल हो पाती है? आप क्या सोचते हैं इन तमाम चीजों को लेकर? कमेंट अपनी राय जरूर रख दीजिए। इन्हीं सब बातों के साथ मैं प्रिंस लांबा, Haryana News 24। नमस्कार, जय हिंद।
आप देख रहे हैं Haryana News 24, जहां हर खबर मिले सच के साथ।